इसके कुछ की हाइलाइट्स मैं आपको बताता हूँ। जीरो से हंड्रेड की स्पीड ये कार केवल और केवल 3.9 सेकंड में ही कवर कर लेती है। इसकी टॉप स्पीड 275 किलोमीटर पर आवर तक की है। ये है porsche 718 boxster। मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इस कार के बारे में आप सभी लोगों को बताने में, क्योंकि ये कार जो है अल्ट्रा लग्जीरियस है और केवल और केवल टू सीटर ही है। इस कार में बहुत सारे ऐसे यूनिक फीचर्स हैं जो कि आपको किसी भी दूसरी कार में देखने को नहीं मिलेंगे, जिनको मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। तो सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हो तो technical SHT YouTube channel को आप Subscribe करने के साथ साथ बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए।
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.
नमस्कार दोस्तों, मैं हर्ष हाजिर हूं आप सभी के सामने एक बार फिर से अल्ट्रा लग्जीरियस super car के साथ। ये है porsche की चाबी। इसमें आपको फोर फीचर्स बटन मिलते हैं, unlock, lock, front boot open, rear boot open. सबसे पहले बात करते हैं इस कार के डायमेंशंस की। इसकी लेंथ है 4379 mm, विड्थ है 1801 mm, हाइट है 1281 mm, व्हील बेस है 2475 mm और इस कार का कर्व वेट है 1365 केजी। इसका ग्राउंड क्लियरेंस 128 mm का है। आइए अब इसका वॉक अराउंड करते हैं। ये है इस कार की प्रॉपर राइट प्रोफाइल, ये है इस कार की प्रॉपर फ्रंट प्रोफाइल, ये है इसकी प्रॉपर लेफ्ट प्रोफाइल, ये है इसकी प्रॉपर रियर प्रोफाइल। सबसे पहले बात करते हैं इसके एक्सटीरियर की। फ्रंट में यहाँ पर कंपनी ने porsche का लोगो लगा कर दिया है। हेडलाइट की अगर बात की जाए तो इस कार में कंपनी ने bi xenon projector LED headlamp setup दिया है। इसकी हेडलाइट स्पीड और स्टीयरिंग के अकॉर्डिंग अपने आप को एडजस्ट करती हैं। ये भी कह सकते हैं कि इसकी हेडलाइट फुली ऑटोमेटिक है। यहाँ पर हेडलाइट वॉशर मिलता है। यहाँ पर कंपनी ने इसके साइड टर्न इंडिकेटर्स लगा कर दिए हैं जो कि एलईडी में है। हेडलाइट के नीचे एक एलईडी स्ट्रैप मिलती है जो कि दो काम करती है, डीआरएल का भी काम करती है और साइड टर्न इंडिकेटर का भी काम करती है। फ्रंट में अल्ट्रासोनिक पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं। फ्रंट ग्रिल्स कुछ इस तरीके के पैटर्न में है। सेंटर डिजाइन कुछ इस तरीके का है। सेम पैटर्न राइट वाला ही लेफ्ट में भी मिलता है।
डीआरएल भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, इस कार में 18 इंचेस के 10 spoke gloss black Boxster wheels मिलते हैं। सेंटर में porsche का लोगो इसके लुक को काफी ज्यादा एनहेंस कर रहा है। फ्रंट में गुड्स ईयर के बेहतर क्वालिटी के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं। फ्रंट टायर साइज है two three five four five Z R eighteen. Braking system की अगर बात की जाए तो इस कार में आपको एबीएस मिलता है, ceramic composite brakes and ventilated brake disc मिलती हैं, ईबीडी मिलता है, बीए मिलता है, ईएसपी मिलता है, HHC, TC and TCS भी मिलता है, जो कि सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से काफी अच्छी बात है।
इस कार में आपको 54 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है।
राइट साइड में यहाँ पर आपको फ्यूल कैप मिलता है। फ्रंट विंडशील्ड का डिजाइन कुछ इस तरीके का है। Boxster एक convertible car है, इस वजह से इसका जो डिजाइन है बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। फ्रंट में रेन सेंसिंग वाइपर्स मिलते हैं, electrically adjustable and retractable ORVMs मिलते हैं। ब्लैक एंड येलो का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज्यादा अमेजिंग लग रहा है। डोर हैंडल भी आपको ब्लैक कलर में मिलते हैं। यहाँ पर आपको एयर वेंट्स मिलते हैं और इसका जो पैटर्न है ये भी आपको ब्लैक कलर में मिलता है। रियर में भी 18 इंचेस के 10 spoke gloss black Boxster wheels मिलते हैं। रियर में भी गुड्स ईयर का ही बेहतर क्वालिटी का ट्यूबलेस टायर मिलता है, but rear tyre size different two six five four five Z R eighteen. ये है Boxster की प्रॉपर रियर प्रोफाइल। इस कार में कंपनी ने इलेक्ट्रॉनिक बूट स्पॉइलर लगाकर दिया है। यहाँ पर ब्रेक लाइट मिलती है। यहाँ पर रियर में आप देखिए porsche को कंपनी ने थ्री में मेंशन किया है और 718 boxster को भी मेंशन किया है, जो कि इसके लुक को काफी ज्यादा स्पोर्टी बना रहा है। इसकी टेल लाइट आप देखिए बहुत ही ज्यादा प्यारी है, एलईडी में मिलती है। Boxster में porsche स्पोर्ट्स एग्जॉस्ट पैकेज मिलता है। इसके एग्जॉस्ट का साउंड बहुत अल्टीमेट है, आपको आगे जरूर सुनाऊंगा। रियर में भी अल्ट्रासोनिक पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं। मैंने आपको डिटेल में इसका एक्सटीरियर तो एक्सप्लेन कर दिया, आइए बात करते हैं इसके इंटीरियर की और चलते हैं इसके अंदर। इसके ड्राइवर साइड का डोर जो है वो कुछ इतना ओपन होता है। फ्रंट से भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यह कार कन्वर्टेबल है, इस वजह से आपको इसमें जो विंडोज हैं उन पर आपको फ्रेम नहीं मिलता है। इसका इंटीरियर पैटर्न कुछ इस तरीके का है। अल्ट्रा प्रीमियम डोर हैंडल मिलता है। यहाँ पर एयर बैग को मेंशन किया है। इस कार में कंपनी ने 150 वॉट के 8 लाउड स्पीकर्स लगाकर दिए हैं। ड्राइवर डोर पर मल्टी फंक्शनल बटन्स मिलते हैं, ORVM कंट्रोल, विंडोज कंट्रोल। इसका ग्लास मैं आपको अप करके दिखाता हूँ। ये देखिए गाइस, फ्रेमलेस विंडोज मिलती हैं। यहाँ पर कंपनी ने Boxster को मेंशन किया है। यहाँ पर बूट अनलॉक बटन्स मिलते हैं। ये है Boxster का 3 spoke power plus steering wheel. आइए अब कार में अंदर बैठते हैं और इसका कंफर्ट देखते हैं। Boxster का ग्राउंड क्लियरेंस बहुत ही कम है, तो ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल जमीन में ही बैठ गया हूं, बट इसका कंफर्ट एक अलग ही लेवल का है। कंपनी ने इसके इग्निशन को यहाँ पर दिया है, इसकी चाबी यहाँ पर लगती है। जैसे ही इसके इग्निशन को ऑन करते हैं वैसे ही इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की जो स्टार्टिंग है कुछ इस तरीके से होती है। इस कार में कंपनी ने सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर लगाकर दिया है। इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में आपको बहुत सारे अल्ट्रा लग्जरियस प्रीमियम फीचर्स मिल जाते हैं। स्टीयरिंग व्हील पर सेंटर में यहाँ पर आपको porsche का लोगो मिलता है। लेफ्ट साइड में इंटरटेनमेंट कॉल बटन मिलते हैं। यहाँ पर भी आपको कंट्रोलर्स मिलते हैं। लेफ्ट साइड में यहाँ पर साइड टर्न इंडिकेटर लीवर मिलता है, राइट साइड में वाइपर कंट्रोल लीवर मिलता है, यहाँ पर पेडल शिफ्टर्स मिलते हैं, ये रेसिंग में काम आते हैं। राइट साइड में यहाँ पर एसी वेंट मिलता है, राइट साइड में इसकी लाइट को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर एक नॉब मिलता है, यहाँ पर एबी लीवर्स मिलते हैं। बॉक्सटर में एल्कंटारा ब्लैक लेदर इंटीरियर मिलता है। सीट्स भी आपको लेदर में मिलती हैं। इसकी क्वालिटी बहुत जबरदस्त है भाई। आइए अब मैं आपको इसकी हेडलाइट जो है वो ऑन करके दिखाता हूँ। ये देखिए गाइस, मैंने आपको स्टार्टिंग में एक इसका फीचर बताया था, स्टीयरिंग और स्पीड के हिसाब से इसकी लाइट जो है वो एडजस्ट होती है। ये आप देखिए, हजार लाइट भी आप इसकी देखिए।
सिटिंग पोजीशन की अगर बात की जाए तो बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत बहुत अल्ट्रा लग्जीरियस है। नी रूम आप देखिएगा यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्पेस मिल जाता है। इसको आप सीट को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। आप देख सकते हैं बड़ा ही कंफर्टेबल मैं इसमें बैठा हुआ हूँ। और भाई porsche की तो बात ही अलग है। इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है जो कि फुली टच स्क्रीन है।
इसके जो इंफोटेनमेंट की स्टार्टिंग है वो कुछ इस तरीके से होती है। इसमें मल्टीपल सपोर्ट्स मिलते हैं like Apple CarPlay, navigation module with Porsche communication management और भी बहुत सारे एडिशनल फीचर्स आपको इसमें मिल जाते हैं।
यहाँ पर आपको एसी वेंट्स मिल जाते हैं। ये इसका पूरा डैशबोर्ड है। यहाँ पर आपको एक मीटर मिलता है, गियर लीवर मिलता है।
इस कार में आपको seven gears automatic and manual मिलते हैं और इसमें आपको मल्टीपल मोड्स मिलते हैं।
मल्टीपल फीचर बटन्स मिल जाते हैं। यहाँ पर ये क्लब बॉक्स दिया हुआ है और इसके अंदर आपको कुछ इतना स्पेस मिल जाता है। U S B A charging port मिलता है। जितना इसका एक्सटीरियर लग्जीरियस है उतना ही इसका इंटीरियर भी बहुत लग्जीरियस है। यहाँ पर वैनिटी मिरर्स मिल जाते हैं। को ड्राइवर साइड में इसमें भी एलईडी लाइट्स दी हुई हैं, काफ़ी अच्छी बात है। और ड्राइवर साइड में भी मिलता है, ये देखिए इसमें भी एलईडी लाइट है। यहाँ पर आईआरवीएम मिलता है और यहाँ पर लाइट कंट्रोल्स मिल जाते हैं।
मुझे इसकी एक चीज़ बहुत ही ज़बरदस्त लगी है कि इसमें कंपनी ने एलईडी का ही हर जगह यूज़ किया है।
आइए अब मैं आपको ये कवर करके दिखाता हूँ। कुछ इस तरीके से ये कवर हो जाती है और कवर होने के बाद बाहर से ये कुछ इस तरीके से दिखती है। इंटीरियर भी पूरा ही बंद हो जाता है। ज़बरदस्त, एकदम मज़ा ही आ गया भाई।
आइए गाइस अब वहां की बात करते हैं जहां से इस कार की परफॉर्मेंस निकल कर आती है। जी हां, आप बिल्कुल ठीक समझे, इसके इंजन की।
इस कार में आपको 2 लीटर यानी कि 1988 सीसी का inline 4 cylinder 4 valve turbo charge engine मिलता है। यह कार 4 लीटर इंजन में भी आती है, यानी कि 4000 सीसी में भी आती है। 2 लीटर इंजन वाले की मैक्सिमम पावर है 295 bhp की 6000 आरपीएम पर और इसका मैक्सिमम टॉर्क है 380 न्यूटन मीटर का 2150 आरपीएम पर। इसके इंजन से बहुत ही जबरदस्त पावर मिलती है और एकदम बूम से भागती है। इसकी मैक्सिमम स्पीड मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता चुका हूँ 275 प्लस किलोमीटर पर आवर तक की। माइलेज की बात की जाए या फिर ना की जाए, चलिए बात कर ही लेते हैं। मुझे नहीं लगता कोई ऐसी कार लेगा तो उसको माइलेज को देखने की ज़रूरत पड़ेगी। यह कार मैक्सिमम 13.7 लीटर तक का माइलेज दे देती है। आइए अब मैं आपको इसका एग्जॉस्ट नोट सुनाता हूँ। मैं स्पेशल थैंक्स कहना चाहूँगा car street को, जिन्होंने यह कार मुझे प्रोवाइड की है। इनका यह शोरूम दिल्ली में नारायणा में अवेलेबल है। यदि आपको कोई भी pre-owned car चाहिए हो तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर all time mostly cars available होती हैं। ये लग्जरी कार्स में डील करते हैं, जो कि मैं आपको आपकी स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ। बेनेली भी मिल जाएगी, मर्सिडीज भी मिल जाएगी, बीएमडब्ल्यू भी मिल जाएगी, porsche भी मिल जाएगी, ऐसी भी मिल जाएगी, सेडान भी मिल जाएगी, स्पोर्ट्स super cars भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। इनका कॉन्टैक्ट नंबर और इनका एड्रेस मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आपकी स्क्रीन पर भी फ्लैश हो रहा है। यहाँ का स्टाफ बहुत ही ज़्यादा कोऑपरेटिव है, आपको यहाँ से कोई भी कार लेने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। यदि आप यह वीडियो देखकर शोरूम पर जा रहे हैं तो वहां जाकर आप जरूर बताएं कि आप technical SHT YouTube channel पर वीडियो देखकर आए हैं। हो सकता है आपको कुछ स्पेशल ऑफर मिल जाए।
आइए गाइस अब बात करते हैं इस कार के सभी एडिशनल फीचर्स की।
Boxster में chrono package with driving mode selector मिलता है, cruise control, speed limiter, 2 zone automatic climate control मिलता है। इसमें एयर सस्पेंशन भी मिलते हैं, जिसकी सहायता से आप इसको अप डाउन भी कर सकते हो और भी बहुत सारे फीचर्स आपको इसमें मिलते हैं। वारंटी की अगर बात की जाए तो कंपनी अपनी इस कार पर 3 साल की स्टैंडर्ड वारंटी देती है और 60,000 किलोमीटर तक स्टैंडर्ड वारंटी देती है। एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, यदि आप अपने लिए इस तरीके की कार ले रहे हो तो आपको उसके लिए एडिशनल एसेसरीज की भी जरूरत पड़ेगी और अपनी कार को मेंटेन रखने के लिए अच्छे प्रोडक्ट की भी जरूरत पड़ेगी। यदि आपके लोकल मार्केट में वो आपको नहीं मिल रही है या फिर आपको ज़्यादा कीमत पे मिल रही है तो आपको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, मैं आपको उन सभी प्रोडक्ट्स के Best Offer Buy Link दे दूंगा, जहां पर आप उनको क्लिक करके बेस्ट ऑफर में हैवी डिस्काउंट पे मार्केट से कम कीमत पे
ओरिजिनल प्रोडक्ट को खरीद सकते हो। प्राइस की अगर बात की जाए तो इस कार की जो प्राइस की स्टार्टिंग है वो ऑन रोड स्टार्ट हो जाती है एक करोड़ साठ लाख से दो करोड़ दस लाख रुपए तक। बेस मॉडल आपको लगभग एक करोड़ साठ लाख के आसपास मिल जाएगा और टॉप मॉडल लगभग आपको दो करोड़ दस लाख रुपए के आसपास मिल जाएगा। प्राइस का आप केवल रफ आइडिया ही मानिए। अब मैं ये उम्मीद करता हूँ इस कार से रिलेटेड आपके सभी सवालों के जवाब आपको इसी वीडियो में आसान शब्दों में मिल गए होंगे।
तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ इसको शेयर कर दीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल या फिर कोई भी सुझाव हो कमेंट करना ना भूलिएगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो technical S H T YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और इंपॉर्टेंट वीडियोस, जी हाँ भाई इंपॉर्टेंट वीडियोस समय समय पर लाता रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।